अपना अबाया पहन लो ना बुरका, तो चलें। सामान तो ये रहा, अपना बैग भी उठा के लिया। ये तो कौसर की भी तैयारी हो गई है और कौसर भी जा रही हैं। ये तो मैं जितना
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो इसने ये क्लिप खाली एक ही बनाया और एकदम शुरू में ही डाल दिया, उसके बाद में पूरे वीडियो में कुछ भी ऐसे देखने के लिए नहीं मिला। और इसने टाइटल थंबनेल भी यही डाला कि कौसर मेरे साथ में कराची जा रही है। और कौसर जिस तरह से हंस रही है, मतलब कि उसको तुमने सिखाया था कि मैं ऐसा क्लिप बनाऊंगा, इसीलिए उसको हंसी आ रही है। अरे तुम लोग कितने फ्रॉड हो, कितना झूठ बोलोगे गेंडे फावड़े, ते कोई शर्म आती है? इतना बड़ा तुम लोग फ्रॉड कर रहे हो, मिसगाइड कर करके तुम लोग जो वीडियो बनाते हो। तुझे भी व्यूज़ नहीं आ रहे थे, अब तो कौसर भी पानी कम चाय हो गई है, है ना? अब उसको भी लोग नहीं पूछ रहे हैं। कहाँ तो तुझे वहाँ जाने के बाद में लाख लाख व्यूज़ आने लग जाते थे, और अभी देखो तुम्हारी औकात के व्यूज़ ही नहीं आ रहे। तो बैठ गए झूठे थंबनेल टाइटल लगाने के लिए। शर्म नाम की चीज़ है ना, बुढ़ा हो गया है, तुझे तो इज्जत कमानी चाहिए, लेकिन पैसे के लिए क्या कर रहा है तू? शर्म कर शर्म, इतना मत मरो डॉलर के लिए कि कब्र में नहीं जाने वाली है डॉलर। बेशरम बुढ़ा खड़ूस मोटा संडा।
टाइम के लिए आया था और उतना ही टाइम मैंने अपनी वाइफ कौसर को दिया।
जो मैं इतने इतने टाइम के लिए आया था, इतना ही वाइफ को कौसर को टाइम दिया, इधर उधर मैं कहीं भी नहीं गया। ये बोलने की क्या ज़रूरत थी कि मैं इधर उधर कहीं भी नहीं गया? मोटे, तूने ये डायलॉग क्यों बोला? क्योंकि तू जानबूझ के कौसर को बोलता था कि चलो इधर जाएंगे, चलो उधर जाएंगे, और कौसर को सिखाता था कि मना कर देना कि नहीं मैं नहीं आ रही हूँ, फिर मैं जाऊँगा बाइक पे, थोड़ा सी सीन कहीं का दिखाऊंगा और फिर पूरा दिन गायब रहूँगा। जो पिटारा के काम से मैं आया हूँ वो काम करने के लिए चला जाऊँगा। और वो चीज़ को तू पब्लिक को शक ना हो इसके लिए तू बोल रहा है मैं इधर उधर कहीं भी नहीं गया। तो तू कहाँ कहाँ क्या क्या मुंह काला करने गया है ना, वो सारा पता है। तो ये सब बोलने की ज़रूरत नहीं है। तू कोई सच्चा नहीं है, तू कोई ब-, मतलब तुम लोग इज्जतदार सच्चे लोग नहीं हो कि तुम लोग बोलोगे और हम मान जाए। और ये क्या बात हुई कि इतना टाइम दिया था तूने कौसर को और उतना ही टाइम रहा और चला गया। मतलब क्या करने आया था? हैप्पी बर्थडे था क्या कौसर का? हाँ, या बरसी मनाने आया था बच्चे की? बरसी तो तुम लोगों ने मनाई नहीं, कौसर का बर्थडे भी नहीं था, ना ही तो तेरी शादी की सालगिरह थी, ना कुछ था, कुछ भी नहीं था। तो किस लिए आया था? एकदम कट करके तूने टाइम जो फिक्स करके आया था कि मैं बस इतना ही दिन रहूँगा। ऐसे तो तू फिट-, पिटारा के पास में भी टाइम सेट करके जा कि तू उतना दिन उसके पास में रहेगा, फिर तू रिटर्न कौसर के पास में आएगा।
क्यों वहाँ पे टाइम नहीं सेट करता है, यहाँ पे आया तो टाइम सेट करके आया, ऐसे कैसे, क्यों? इसका जवाब जरूर देना मोटे संडे। जाहिर सी बात है ये अपने खुद के काम के लिए आया हुआ था तो टाइम सेट करके ही आएगा ना। टाइम सेट करके आया था और चला गया। तो ये बोलना कि मैं इतने टाइम के लिए आया था और मैं कौसर को उतना टाइम दिया, इधर उधर कहीं नहीं गया, तो किधर किधर कहाँ कहाँ गया ना सब पता है हमें, दोगला झूठा आदमी। जब भी कौसर के पास से जाने का रहता है ना तो मुझे जल्दी जाना पड़ेगा, आज ये है आज वो है, रश रहेगा, ये रहेगा वो रहेगा, बोल बोल के ये कौसर के पास से फटाफट निकल के भागने के लिए तैयार रहता है। लेकिन जब सितारा के इधर रहता है ना तो भागने को तैयार नहीं रहता है। अच्छा चलो अशूरा था वो वजह से तू जल्दी जल्दी निकलने को वहाँ से तैयार था, क्यों कौसर के साथ में अगर अशूरा मना लेता तो क्या हो जाता? मतलब पिटारा डायन ने तुझे मना की थी कि कौसर के साथ में नहीं मनाना। पिछली बार भी आया था, कोई त्योहार था, हाँ ईद के टाइम पे, ईद भी तूने पूरी गो-, उसके साथ में मोटी के साथ में करके फिर तू आया था और तूने ये बोल दिया था कि मैं ईद करने के लिए जा रहा हूँ कौसर के पास। तो पिटारा तुझे त्योहार करने से मना करती है कौसर के साथ में, जबकि पिछले साल तो पूरे त्योहार तेरे को कौसर के साथ करना चाहिए था, लेकिन नहीं, तू तो पिटारा के इधर वहाँ पे झूले झूल रहा था बेशरम। यहाँ से तो तुझे बड़ी गर्मी लगने लगती है और रश रहता है, ट्रैफिक हो जाती है, लेकिन वहाँ से निकलने के लिए नहीं होता ये सारा कुछ, बेशरम कहीं का।
वो भी ला के इसी के अंदर ही फोल्ड करके रख दो, ऊपर ऊपर रखना, ठीक है।
ये देखो गेंडे को कि वहाँ पे रहेगा ना पिटारा के पास में तो खुद ही सारा कुछ पैकिंग करेगा, बल्कि सितारा की भी पैकिंग यही करेगा, सारा कुछ काम खुद ही करता है। और यहाँ आएगा ना तो इतना होशियार बनेगा, दिखावा करने के लिए उससे पैकिंग करवाएगा, ये कर दो वो कर दो। और आगे क्या बोला है आप लोग सुनना कि इतना होशियार बनता है ना ये मोटा, वहाँ पे खुद नौकर बना रहता है, यहाँ पे आके इसको बोलेगा ये पैकिंग कर दो, खाना ला के दे दो, ये कर दो वो कर दो। अरे जब पता है कि तेरी इज्जत यहाँ पे हो रही है, वहाँ पे तो तू नौकर की जिंदगी जी रहा है, तो फिर क्यों वहाँ पे मरता है? रहे ना कौसर के पास में, लेके जा कौसर को। ये जो तूने टाइटल थंबनेल लगाया है बेगैरत, तो इसके ऊपर वर्क भी करना, बेवकूफ बनाते हैं लोगों को तुम लोग, झूठा कहीं का मोटा।
सुबह सुबह नाराज़ हैं क्या? हाँ, नाराज़गी के अल्फाज बयान कर रही हैं मुझे, मुझे तो लग रहा है। अच्छा चलो ठीक है।
तो ये बताओ कि जो बीवी को ये पूरा पूरा साल नहीं मिलता, आएगा तो इसी तरह से दो दिन चार दिन के लिए आता है और चला जाता है, उसकी बीवी कैसे इतना हंस सकती है? आप लोग खुद बताओ। इसकी जगह कोई भी वाइफ रहेंगी ना, ये तो वाइफ है ही नहीं, मैं नहीं मानती हूँ। अगर वाइफ रहेंगी तो वो तो इसकी टांगे तोड़ देवे, पिटारा जैसी हो तो इसकी टांगे तोड़ देवे। पिटारा देखो ना, पिटारा कोई देख लो कहाँ छोड़ती है, जरा सी जाता नहीं है कि उसके घर में पानी खत्म हो जाता है, राशन खत्म हो जाता है।
माँ है, सब रिश्तेदार सब चाटने आते हैं, फिर भी सब कुछ खत्म हो जाता है। और ये लोग कुछ दिन पहले तो बता रहे थे कि कौसर हमारे घर पे रहती है, कौसर अपनी माँ के पास नहीं रहती है। तो अब ये कौसर माँ के पास क्यों रह रही है? मतलब जो तुम लोगों ने हीरा वाला ड्रामा किए थे, उसके बाद में तुम लोग बता रहे हो कि कौसर अब यहाँ रहेंगी, वहाँ पे लोग वीडियो में ले लेते हैं। और इसके बाप के घर के पीछे ही कौसर का खुद का घर है ना, इसके लिए तुम लोगों ने सोचे कहाँ उसको गांव बुला के उसकी एक्टिंग करवाने का। इससे अच्छा ये है कि उसको उसके बाप के घर पे ही रहने देते, एक ड्रामा करते और फिर कौसर का आने जाने का जो ड्रामा है ना वो भी बंद हो जाएगा। बहुत बढ़िया।
बस मैं अपनी पैकिंग जो है वो शुरू कर चुका हूँ और बस ये है कि कुछ टाइम तक मेरी पैकिंग जो है वो कंप्लीट हो जाएगी।
बताओ, थोड़ी देर पहले कौसर को बोल रहा था कि ये पैक कर दो वो कर दो, अभी कह रहा है कि मैंने पैकिंग शुरू कर चुका हूँ, थोड़ी देर में मेरी पैकिंग शुरू हो जाएंगी। मतलब कितना झूठा मक्कार आदमी है ये, शर्म नाम की चीज़ है इसके अंदर। मतलब बीवी के ही तरह हरकतें कर रहा है, काम किसी से कराना और क्रेडिट खुद लेना। और ये क्लिप देखी आप लोगों ने, कौसर किस तरह से शर्मा के भागी है, क्या चल रहा है इनका। इनकी टांगे देखो कब्रों में बुढ़े हो गए, इनको शर्म नाम की चीज है। मतलब क्या एक्टिंग करवाते हैं ये लोग कौसर से, और कौसर भी क्या एक्टिंग करती है। मुझे तो सच में एक पल के लिए ऐसा लगा कि हाँ सच में यार मियाँ बीवी है, वरना सोचो वो उसको कैमरे में देख के मुस्कुरा रहा है, वो शर्मा के भाग रही है, ये क्या चल रहा है। मतलब बड़े ही अजीब है भाई। या तो तुम लोग निकाहनामा शो कर दो तो हमें भी अच्छा लगे कि हाँ भाई कौसर खुश है, हम भी उसके साथ खुश हो लेंगे कभी कभार ही सही। और या तो फिर तुम लोग बेगैरत हो, ये कौसर का पीछा छोड़ दो, क्या एक्टिंग करवा रहे हैं तुम लोग उससे, बेशर्मो, थोड़ी सी शर्म कर लो। अल्लाह ना करे तुम्हारी बहन बेटियों को इस तरह से कोई एक्टिंग करवाएगा तो। हाँ वो तो तुम लोग करवा भी लोगे ना, तुम लोग है ही गलीच लोग।
तकरीबन मुझे यहाँ पर कोई नौ दस दिन हो गए, तो आज मेरी तैयारी है और मैं टिकट जो है वहीं कराची से करा के आया था, क्योंकि यहाँ पर जो है टिकट मिलना मुश्किल हो जाती है।
देखा आप लोगों ने पूरा टाइम और पीरियड्स इतने सेट करके आया था, मतलब कि ये पहले से ही सोच समझ के आया था कि वहां से मुझे इतने इतने टाइम में वापस निकलना है। अब जाहिर सी बात है, आप लोग खुद बताओ ऐसे कौन निकलता है, पहले से टिकट करवा के इसको पहले से ही यही यही दिन वापस भी आना था। तो जाहिर सी बात है इंसान कोई काम के लिए जाता है ना, वही इंसान है ना टिकट विकट का सारा कुछ पहले से सेट करके जाता है। बाकी ये झूठे ने जो बोला है ना कि यहाँ से टिकट मिलना मुश्किल है, कोई मुश्किल नहीं है। तुम लोगों को हम लोग दो साल से झेल रहे हैं, हमें सब पता है कि टिकट मिलना कितना मुश्किल है। तुम लोग कोई मुंबई में नहीं रहते हो जो तुम लोगों को टिकट मिलना मुश्किल हो जाएंगी। हर बार तो तुम लोग आते जाते हो, फौरन से टिकट मिल जाती है। अब तुम्हें टिकट मिलना मुश्किल है। और इतना बड़ा ये गधा है, ये देखो इसने क्या किया मालूम है, इतनी मोटी कंबल साथ में लेके आया और बोल रहा है कि ये कंबल मैंने इसके लिए लाया हूँ क्योंकि एसी वाला, अ, ट्रेन का कंपाउंड है ना, तो उसमें मुझे ठंडी लगेंगी। अबे मोटे, जब तुझे पता है कि तुझे ठंडी लगेंगी तो ये कंबल लाने की जगह नॉर्मल डब्बा बुक कर लेता। नहीं, अय्याशियाँ तो तुम्हें पूरी पूरी करनी है, है ना, पैसों को आग पूरा पूरा लगाना है। बताओ, एसी वाला इसने डब्बा बुक करा और फिर कंबल ओढ़ के सो गया। दुर फिटे मुंह तेरे मनूस।
क्योंकि बसों को और ट्रक वगैरह इनको सब पकड़ के ले जाते हैं और पता नहीं क्या करते हैं, रास्ते वगैरह बंद करते हैं ये चीज़ें।
अच्छा, ये बता रहा है कि मैं इसके लिए जल्दी निकल रहा हूँ क्योंकि फिर, अ, ट्रकों को मतलब वो रश हो जाता है, ट्रकों को बंद कर देते हैं और पकड़ के लेके जाते हैं। मतलब ये कितनी दोगली बातें कर रहा है। पहले तो इसने क्या बोला कि रश होता है, फिर क्या बोल रहा है कि गाड़ियां चलती ही नहीं है वो दिन, क्योंकि, अ, पुलिस वाले पकड़ लेते हैं, फिर उनको लेके जाते हैं और पता नहीं क्या करते हैं। तुझे तो अच्छे से पता है, तुम लोगों को तो दस बार पकड़ के लेके गए हैं, दुनिया भर के अनगिनत तो तुम्हारे पे केस चल रहे हैं और तुझे नहीं पता कि पकड़ के ले जाके क्या करते हैं। हाँ, ऐसे ही तू दस बार छूट गया। हाँ, ऐसे ही पिटारा बड़े बड़े लोगों को जानती है, इसके उसके जाके दरवाजे में तू जो बाइकों पे छोड़ छोड़ के आता था तो वो किस लिए छोड़ के आता था बड़े बड़े अफसरों के घर पे? तुझे नहीं पता कि वो लोग ले जाके क्या करते हैं। तो इसने बोला कि रश होता है, फिर इसने बोला कि ये ट्रकें वगैरह ये दिन चलती ही नहीं है, वरना लोग पकड़ के ले जाते हैं। यहीं पे देख लो, इसके बयान इसके खुद में ही मैच नहीं कर रहे। इतना बड़ा तो ये झूठा है, पिटारा तो है ही झूठी, इसको भी उससे बड़ा झूठा बना के रखी है।
तो मुझे लस्सी बना के लाजमी देना, ठीक है जी। तो चारपाई पर
हाँ, फैल जा चारपाई पे ना, तू फैले रहे। यहाँ आएगा ना तो गेंडे तू फैले रहा कर। चाय आ गई, ये आ गया, वो आ गया, बैठ के खा ठूस और फैले रहे। सितारा के लिए खाली गधा मजदूरी कर। उसको उससे तो एक गिलास पानी मांगने की भी इसके अंदर हिम्मत नहीं है, क्योंकि ये खुद उसको पानी पिलाता है, उसके पैर दबाता है। और यहाँ पे देखो, दही ला के दूंगा ना तो मुझे लस्सी बना के देना। अरे पहले अपने जो मेन तेरा जो घर है उधर पे जाके लस्सी मांग के देख, तेरी एक आंख नहीं सूझ गई ना तो बोलना। बेशरम, यहाँ आके बड़ा तू रोब जमाने की कोशिश करता है। खाने पीने को इतना अच्छा अच्छा मिलता है यहाँ पे और रुबाब जता जता के बताता है। वहाँ पे तू एक चीज मांग ले, देखना तेरी नहीं एक आंख सूझी, तेरे गाल पे निशान नहीं आया ना मारने का तो बोलना। वहाँ पे तो तेरी औकात नहीं है, आंख नहीं खुलती तेरी, मुंह नहीं खुलता। और यहाँ पे देखो दादा बनता है, बड़ा आया हस्बैंड बनने वाला गलीच आदमी।
एक रूम के अंदर बैठा हूँ और मैंने ये दरवाज़ा जो है ये ओपन किया हुआ है और यहाँ से जो है काफ़ी ठंडी ठंडी हवा आ रही है मेरी तरफ। तो
अच्छा, तेरी तरफ ठंडी ठंडी हवा आ रही है, वाह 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 वाह, बड़ी ही मजे की बात बताया।
दरवाज़ा खोल के बैठा हूँ, ये दरवाज़ा खुला है, ठंडी ठंडी हवा आ रही है मेरी तरफ, ये बताने की क्या ज़रूरत थी? किसको इंटरेस्ट है कि तू कहाँ बैठा है, क्यों दरवाज़ा खोल के बैठा है, ठंडी ठंडी हवा क्यों आ रही है? मतलब पिटारा को बताना चाहता है कि देखो मैंने दरवाज़ा खुला रखा हूँ, मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ लैला के साथ, ये बताना चाहता है गोचू। बहुत दिमाग चलता है तुम लोगों का। नहीं तुम लोगों को क्या लगता है कि हम लोग बेवकूफ़ है कि तू ये इतनी इतनी सी बातें क्यों बताता है? क्योंकि पब्लिक को तो इंटरेस्ट है नहीं कि काले सांड है तू क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है। जाहिर सी बात है पिटारा को बताने के लिए ही तू ये इतना हाईलाइट करके बता रहा है ना कि मैं दरवाज़ा खुला रखा हूँ, ठंडी ठंडी हवा आ रही है। अरे बेगैरत, चुल्लू भर पानी में नाक डुबा ले, इतना भी क्या डरता पिटारा से, ज़्यादा से ज़्यादा तेरा मुंह ही फोड़ देंगी ना, और क्या करेंगी।
आसिम लिखे।
तो ये पिक्चर भी देखो और जो अभी पीछे क्लिप गई ना उसको एक बार और देखना चाहिए, तो स्लो मोशन में और स्लो मोशन में देखना। आप लोगों को देख के नहीं लग रहा कि kasar pregnant है? इसका मतलब मुझे तो लग रहा है देख के कि kasar pregnant है, और अगर सच में pregnant है तो सितारा ने और गोंचू ने ये बात क्यों छुपाई? या मतलब नहीं है pregnant और इतना बड़ा पेट, जाहिर सी बात है जब औरत दो चार बच्चों की माँ हो जाती है और जैसे जिम वगैरह नहीं करती है, अपना ख्याल नहीं रखती है, तब जाके ऐसा पेट होता है, या तो फिर औरत pregnant रहती है तब जाके ऐसा पेट होता है। तो या तो फिर ये ऑलरेडी दो चार बच्चों की माँ है या तो फिर ये pregnant है, क्योंकि नॉर्मल तो इसका पेट नज़र नहीं आ रहा। ज़रूर दाल में कुछ काला है। और पिटारा आके इस बात को ज़रूर क्लियर करना कि ये पहले से चार बच्चों की माँ है या ये अभी pregnant है, क्योंकि बीच में अफवाह भी उड़ी थी ना कि kasar pregnant है। और आज देखो इसका पेट कितना बड़ा दिख रहा है। आप लोगों ने देखा तो कमेंट करके ज़रूर बताना, जो मैंने देखा वही आप लोगों ने देखा ना।
इसके अंदर मेरे ख्याल में कंप्लीट है। चलो ओके हो गया।
बताओ ये गोचू की वाइफ है और इतना खुशी खुशी इसकी पैकिंग करवा के उसको रवाना कर रही है। यकीन नहीं हो रहा मुझे तो देख के कि ये इसकी वाइफ है। मतलब वाइफ है तो इसको तो दुख होना चाहिए, दुख होना चाहिए ना कि भाई आया दस दिन के लिए, अब वापस जा रहा है, अब पता नहीं कब आएगा। लेकिन ये जानबूझ के गोचू तो बीच बीच में बोलते रहता है ये तो नाराज़ हो गई है, ये तो गुस्सा हो गई है, लेकिन कहीं से भी वो नाराज़ गुस्सा कुछ भी नहीं दिखती है, बल्कि खुशी खुशी देख रही है कि कोई सामान उसका रह तो नहीं गया। अगर कि ये सच में इसकी वाइफ है तो फिर एक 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 चीज़ें जो इसके ज़रूरत की है, जैसे टूथब्रश हो गया, टावल हो गया, ये सारी चीज़ें फिर कौसर के पास में भी इसको रखना चाहिए। ये ऐसे क्यों करता है कि सामान लेके आता है और टोटल सामान उठा के लेके चला जाता है?
मतलब कि जैसे होटल में रुकते हैं हम, हमारा पूरा सामान लेके चले जाते हैं, सेम वैसा ये करता है। तो कहाँ से कौसर इसकी वाइफ है।
खाना जो है वो रेडी होकर आ चुका है, चिकन बिरयानी और रायता और सालन रोटी और ये मीठा सवैयाँ।
हाँ, अब ठूस बैठ के फ्री का ना, अब ठूस, शर्म नाम की तो चीज़ है नहीं तेरे अंदर। और देख लो कितना अच्छा अच्छा खाना है। हाँ, और वहाँ पे देख ले क्या तेरे को खाना नसीब होता है, क्या बच्चों को नसीब होता है। हाँ, रोज थैली लटका लटका के लेके आ जाता है, कभी छोले लेके आता है तो कभी पिज्ज़ा तो कभी बर्गर। वो तो इसकी सास आई है तो थोड़ा बहुत इनको खाना घर का नसीब हो रहा है, वरना पहले के वीडियो जाके देखो डेली बाहर से कभी बिरयानी आ रही है, कभी चावल आ रहे हैं, कभी क्या तो कभी क्या, चाय तलक के पिटारा बाहर से मंगाती थी। और यहाँ पे देखो अच्छा अच्छा खाना मिलता है, तो इसको कदर नहीं है, कदर नहीं है या ये बीवी नहीं है, ये बात तो अब इन लोग ही बताएंगे। या तो फिर निकाह नामा दिखावे, या तो फिर ये जो कौसर है ना इसको दफा करे अपनी जिंदगी से।
बाय। और आप कुछ कहना चाहेंगे? <laughs> हाँ नहीं? और ये खफा हो गए,
वाह क्या एक्टिंग है, वाह सच में बहुत अच्छी एक्टिंग है। खफा भी वो साले के सामने हो रही है। हम्म, अभी तुम लोग अंदर बैठे हुए थे तब तक के वो खफा नहीं हुई, अब साले के सामने वो खफा हो रही है। क्या हो क्या रहा है, तुम लोग क्या सोलह साल के हैं? हैं छिछोरे पने लगाए और अच्छा खासा हंस रही है, बोलता खफा हो गई। अरे शर्म कर बेगैरत, मोटे संडे, सर पे बाल नहीं है और मोटा संडा होते जा रहा है, इतना कार्टून जैसा दिखता है, ये सारी हरकतें करने में अच्छा लग रहा है। हाँ बहुत इज्जत बन रही है, थोड़ी सी शर्म कर, शर्म। ये सारी एक्टिंग करवाने की जरूरत नहीं है, सबको पता है कि वो क्या है, वो किसकी बीवी है और क्या एक्टिंग कर रही है ना, सबको पता है। बस कर दो तुम्हारी जलालतें।
लड़ाई झगड़ा शुरू हो गया। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह जब आऊँगा तो फिर आपको ले जाऊँगा। चलो ठीक है आप।
ओहो, नेक्स्ट टाइम तो ऐसे बोल रहा है जैसे खरीद के रखे हुए हैं। भाई बीवी को कौन ऐसे बोलता है, पिटारा को बोल ना, पिटारा को भी ऐसे बोल के नेक्स्ट टाइम आऊंगा तेरे पास तो तेरे साथ रहूंगा। उधर पे बोल, तेरी औकात दिखा वहां जाके। ऐसा लग रहा है जैसे पैसा दे के खरीद के रखे हुए हैं, है ना, वही आरी कहलाएंगी ना ये तो। तो मतलब कि ये वो है तेरी आर है जो तू इस तरह से बात कर रहा है। और झगड़ा शुरू हो गया, बहुत झगड़ा कर ली उसने, देख ली है भाई कि कितना लड़ रही है और तू कितना डरता है। अगर सच में झगड़ा करने वाली होती और तेरी वाइफ होती ना तो पिटारा की तरह तुझे नचा के रख देती। बेशरम गलीच आदमी, थोड़ी सी शर्म कर ले।
और ये बोला है कैसे नेक्स्ट टाइम, मेरे को तो बड़ी अफसोस की बात लगी। नेक्स्ट टाइम आऊँगा तो लेके जाऊँगा। कौन सा एग्रीमेंट किए हो तुम लोगों ने कौसर के साथ, उसके बाप के साथ? दिखा दो भाई पब्लिक को। उसका बाप भी बाहर निकल के आराम से टाटा कर रहा है कि दामाद जी आना। अरे भाई लात मार मुंह पे दामाद के, कि लेके जा बेटी को साथ में, घर पे बिठाने के लिए निकाह किए थे क्या? नहीं, वहाँ पे ससुर भी अच्छे से टाटा बाय बाय कर रहा है और यहाँ पे बीवी देखो तो हंस हंस के बाय बाय कर रही है। दोनों साले छोड़ने जा रहे हैं बाइक पे बिठा के। ये क्या चल रहा है? मतलब ये कौन बोलेगा कि ये शादी है, ये सारा कुछ नॉर्मल है? शर्म नाम की चीज़ है इनके अंदर? बड़ी अफसोस की बात है। अरे भाई निकाह नामा दिखाओ पब्लिक को, वरना दूसरी औरतों पे क्या असर पड़ेगा? असर पड़ेगा कि आदमी अगर नहीं भी साथ रहे, नहीं भी आ, सपोर्ट करे, मायके में फेंक के चले जाए तो हंस हंस के वहाँ पे चुपचाप रहो। हाँ, ये तुम लोग मैसेज पहुंचाना चाहते हो? शर्म है तुम लोगों को? हर चीज में गलत मैसेज, हर वीडियो में इनके गलत ही मैसेज निकलता है। इतने बेशरम लोग हैं लोग। खैर चले, इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।